जिसका मुझे था इंतज़ार, वो घड़ी आ गई आ गई। तो भाई मैं तो भाई जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहा था कि भाई कोई सा भी ट्रिगर आए निगेटिव, जिससे कि मार्केट में थोड़ा करेक्शन आए और मैं भाई दोबारा से भाई लपकूँ पके पका स्टॉकों को, और वो घड़ी आई गई है, वो एक निगेटिव न्यूज़ आ गई है। और आपको पता है मैं तो पार्शली प्रॉफिट बुक कर रहा था, मुझे पता था पंद्रह हज़ार के ऊपर मार्केट चली गई। मैं आपको भी सजेस्ट करता रहता था हमेशा टाइम टू टाइम कि मार्केट पंद्रह हज़ार से ऊपर चल रही है, ऑल टाइम हाई के आसपास है और अभी तो ऑल टाइम हाई बना हुआ है, तो भाई पार्शली प्रॉफिट बुक ज़रूर करना है। और ऐसा नहीं है कि भाई ये जो न्यूज़ आई है RBI वाली की RBI ने कहा है कि भाई इक्विटी का भाई बबल कभी भी बस्ट हो सकता है, तो इसकी वजह से मार्केट चली जाएगी सात हज़ार या छः हज़ार, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। एक छोटा मोटा करेक्शन आएगा और उसी का तो मुझे इंतज़ार है। करेक्शन आते रहते हैं और लोग डर जाते हैं, उसमें बाइंग नहीं करते हैं, लेकिन भाई मैं उस समय फियर बिल्कुल भी नहीं करता हूँ। मैं उस समय बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखता हूँ और बाइंग करता हूँ। उसके बाद भाई आराम से पार्शली प्रॉफिट बुक करता हूँ जब मार्केट भाग जाती है, क्योंकि भाई लोग एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, वो सोचते हैं और गिर जाएगी तब खरीद लेंगे, लेकिन वो वहीं से भाग जाती है। और अब पहले सबसे पहले देखूंगा मैं गुड न्यूज़ कौन कौन सी कौन कौन सी न्यूज़ है जो पॉजिटिव है, वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली पॉजिटिव न्यूज़, कोरोना के केसेस हैं वो कम हो रहे हैं, पहली पॉजिटिव न्यूज़। दूसरा भाई वैक्सीनेशन काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, दूसरी पॉजिटिव न्यूज़। तीसरी भाई कई सारे स्टेट में काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शन थे वो कम हो गए हैं, तीस ये हो गई तीसरी पॉजिटिव न्यूज़। चौथी पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि भाई जो ऑटो के भाई नंबर्स आने वाले हैं, ऑटो सेल्स के, वो भी आने वाले हैं, तो वो भी अगर अच्छे आएंगे तो उससे भी मार्केट अच्छी रह सकती है। तो ये तो भाई तीन चार चीज़ें थी जो भाई पॉजिटिव हो, हो पॉजिटिव हैं। अब बात कर लेते हैं जो न्यूज़ है। आप कहोगे भाई न्यूज़ नहीं बताई, इधर कितनी बकवास कर दी, हमें तो न्यूज़ बता दो क्या न्यूज़ है। तो न्यूज़ पे भी चलेंगे और लास्ट में बताएंगे पके पका स्टॉक और मार्केट कहाँ तक रह सकती है, सब बताएंगे। बाकी चैनल पे नए आए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो सब कुछ जानकारी मिल जाएगी आपको। तो अब भाई देख लेते हैं जो न्यूज़ क्या थी। पहली तो न्यूज़ भाई यही वाली बता दूं मैं आपको क्या थी। एफपीआई ने भाई देख सकते हैं सेल किए हैं सेकंड कंजिक्यूटिव मंथ में 1730 करोड़ रुपए के भाई शेयर सेल कर कर दिए हैं एफपीआई ने। तो ये भी एक नेगेटिव न्यूज़ है आ, मार्केट के लिए। आ, देख लेते हैं और तो देख सकते हैं Foreign portfolio investor turned out to be net seller for second month in a row by taking out nearly रुपये सत्रह सौ तीस crore from Indian market in May as second wave of the coronavirus pandemic spooked investor sentiment. तो इसका मतलब इन्वेस्टर का सेंटीमेंट यही हो रहा है कि भाई कोरोना की वजह से थोड़ा सा भाई जो एफपीआई वाले हैं उन्होंने भाई अपना माल कम किया है और अपने जो पैसे हैं उनको अपने हाथ में किया है। वो सोच रहे हैं करेक्शन आएगा तब लगाएंगे और इसी के वेट में है वो। और अब देखते हैं आगे।
तो आगे आप देखेंगे कि भाई global risk on is the next trigger for the domestic market. तो ये भी एक चीज़ हो सकती है भाई, मिसमैच तो है ही फाइनेंशियल और टेक्निकल कहीं से भी मिसमैच नहीं करते हैं। आपको पता ही है आ, मार्केट कहाँ चल रही है और जो फंडामेंटल है वो कहाँ पे है, कैसे केसेस कितने बड़े थे अभी सेकेंड वेव में, और लेकिन मार्केट फिर भी भागे जा रही थी। तो मुझे तो लगता था उसी समय कि भाई एक छोटा करेक्शन आ जाए, लेकिन नहीं आया। तो अब आ जाएगा तो सोमवार को, तो अब देख लेंगे भाई। अब एक खबर पढ़ लेते हैं भाई, ऐसा कहा क्यों भाई rbi ने, भाई कोई तो रीज़न होगा ना। तो रीज़न भाई देख लेते हैं क्या रीज़न था। तो RBI warning of the risk of a bubble in the equity market in its annual report made the market cautions in between. RBI has been mentioning about a disconnect between the market and real economy. और आपको पता है भाई मार्केट कहाँ चल रही है और रियल इकोनॉमी कहाँ चल रही है, तो उसमें तो डिफरेंसेस हैं ही। As we know this division is due to Covid, और कोविड की वजह से ही ये हुआ है। This actual real economy is dull while the equity market is valued. वो रियल इकोनॉमी तो डल हो रखी है, और आपको पता है इक्विटी मार्केट कहाँ भाई ऑल टाइम हाई के आसपास चल रही है। On its future earning growth, क्योंकि भाई वो फ्यूचर को फ्यूचर देख के चलती है। जो भाई जो अपना जो निफ्टी होता है, जो भाई इक्विटी मार्केट होती है, वो भाई फ्यूचर देखती है। उसे पता है एंड ऑफ द डे भाई ये कोरोना वगैरह ख़त्म हो जाएँगे और एक बार फिर से ग्रोथ पकड़ ले पकड़ लेगी भाई जो जो भी मार्केट है, जो रियल मार्केट है और रियल इकोनॉमी है, तो उसको भाई फ्यूचर को वो अपने साथ आ, पहले से ही फैक्टरिंग करके चल रही है, इसलिए भाई उसकी जो ग्रोथ है वो ऐसी दिख रही है। जबकि आप रियल जो ग्रोथ देखेंगे आ, मार्केट की, तो वो रियल इकोनॉमी की वो इतनी अच्छी नहीं है, आपको पता है। और इसके अलावा आप देखेंगे तो गवर्नमेंट ने रिसेंटली अनाउंसमेंट किए थे लिक्विडिटी की सपोर्ट करने के लिए, और कि भाई इकोनॉमी स्टेबलाइज रहे स्टेबलाइज रहे। और आ, आपने देखा होगा कि भाई आ, जो नेगेटिव चीज़ें थी मार्केट में वो शॉर्ट और मीडियम टर्म के लिए रह सकती हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में मैंने पहले ही बताया कि भाई मार्केट लॉन्ग टर्म को भाई फैक्टर इन करके चलती है। तो शॉर्ट और मीडियम टर्म में हो सकता है थोड़ी बहुत जैसे गिरावट आती रहे और थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आती रहे, वो चलता रहेगा। और हो सकता है कल भी भाई थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले और इस खबर का न्यूज़ का भी असर देखने को मिल सकता है। अब बात करेंगे कौन कौन सी इंडस्ट्री है जो हाई वैल्यूएशन पे चल रही हैं, तो IT, pharma, chemical, FMCG जो है वो भाई हाई वैल्यूएशन पे चल रही हैं। और इसके अलावा जो साइक्लिक साइक्लिक सेक्टर है लाइक मेटल, ये भी हाई वैल्यूएशन पे चल रहे हैं। तो मैंने तो भाई उसमें भी टाइम टू टाइम मेटल वाले वाली कई वीडियो बना दी कि भाई पार्शली प्रॉफिट बुक करते रहो। मैं तो हमेशा कहता हूँ भाई जब पाँच परसेंट हो जाए भाई प्रॉफिट बुक कर लो, क्या पता कल कोई नेगेटिव न्यूज आ जाए और भाई गिर जाए स्टॉक, तो भाई अपना प्रॉफिट बुक कर लिया तो भाई वो अपना होता है, बाकी सब सपना होता है। तो ये चीज़ें चलती रहती हैं, जब आप धीरे धीरे मार्केट में काम करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। कुछ और निगेटिव न्यूज़ भी निकल के आ रही हैं, जैसे भाई शक्तिकांत जी के खिलाफ पिटीशन फाइल कर रखी है, तो इसको भी देख लेते हैं क्या है ये। तो आप देख सकते हैं number of petition have been filed before the Supreme Court seeking to initiate contempt of court proceeding against Reserve Bank of India RBI Governor Shaktikanta Das, Chief Executive of Indian Bank Association IBA and other of allegedly flouting the SCS earlier order by turning and declaring the account of the uh, petitioner as non-performing asset uh, NPA in connection with the moratorium matter. तो भाई इसमें भाई इन्होंने पिटिशन फाइल कर रखी है इनके खिलाफ, और ये जो तीन चार लोग हैं, एक तो आरबीआई के गवर्नर हो गए, chief executive of Indian bank ये हो गए, एसोसिएशन ये हो गया। तो इसमें भी देखते हैं क्या होता है। तो ये भी भाई निगेटिव न्यूज़ है एक। और भाई एक और निगेटिव न्यूज़ आ रही है, एसबीआई और hdfc bank है, ये भाई सुप्रीम कोर्ट गई हैं अगेंस्ट में आरबीआई के, क्योंकि आरबीआई ने कहा था कि जो भाई डाटा होता है कस्टमर का उसको आरटीआई एक्ट के अंडर आना चाहिए, लेकिन भाई इन्होंने कहा है भाई इसको जो भाई ये डाटा बहुत ही ज़्यादा वैसा होता है सेंसिटिव, इसको आरटीआई के अंडर नहीं लाना चाहिए। तो इसके लिए भाई गई हैं ये सुप्रीम कोर्ट दोनों बैंक है। तो ये भी भाई एक नेगेटिव न्यूज़ है मार्केट के लिए। चार्ट पर ले आया हूँ आपको, तो बात करेंगे पूरी चार्ट पे देखेंगे क्या करना है क्या नहीं करना है। और उससे पहले एक पॉजिटिव न्यूज़ बता देता हूँ कि भाई जो इक्विटी मार्केट की मार्केट कैप वो थ्री ट्रिलियन के आसपास हो गई, उससे ऊपर ही हो गई है। तो ये पॉजिटिव न्यूज़ थी एक मार्केट के लिए। और यहाँ पर इसको ब्रेकआउट कर दिया था पंद्रह हज़ार चार सौ पचास के लेवल को मार्केट ने, ऑल टाइम हाई के आसपास क्लोज हुई थी। और मुझे लगता है जैसे भाई ये न्यूज़ आई है नेगेटिव, तो इसकी वजह से एक करेक्शन थोड़ा बहुत आएगा और हम उस करेक्शन का वेट कर रहे हैं और भाई आएगा। हमने तो पार्शली प्रॉफिट बुक कर ही लिया है और अब भाई हम जैसे ही अच्छे अच्छे स्टॉक आएंगे पके पकाए उनको भाई लपक लेंगे। और हमें डर तो लगता नहीं है नीचे जाने पर, हमें पता है कि ऐसे तो नहीं मार्केट की भाई दस सात हज़ार चली जाएगी, करेक्शन आएगा हेल्दी करेक्शन, उस पर हम खरीदते हैं और फिर आप पाँच परसेंट दस परसेंट प्रॉफिट पर भाई इंजॉय करके भाई उसको पार्शली प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। Time to time profit book करते रहते हैं, टेंशन इसलिए होती नहीं ज़्यादा। और अब पके पकाए स्टॉक देख लेते हैं भैया क्या है क्या नहीं है। तो पहले स्टॉक भाई देख सकते हैं, यह है इंडिया मार्ट। इंडिया मार्ट और सीएमपी के आसपास भी लिया जा सकता है, लेकिन भाई अभी वेट कर लो, जब भाई कल थोड़ा सा मार्केट होगी भाई नीचे आएगी तो सात हज़ार के आसपास मिलता है तो पकड़ लेना। और वैसे तो मैंने सात हज़ार पाँच सौ के पास भी बताया था पिछली वीडियो में, लेकिन भाई जब करेक्शन आ ही रहा है तो फिर और अच्छे प्राइस पे पकड़ें। और ऐसे ही एयरटेल मैंने बताया था पाँच सौ बीस के आसपास, लेकिन अगर भाई करेक्शन आता है कल तो पाँच सौ रुपये के आसपास पकड़ सकते हैं इसको। हिंदुस्तान यूनिलीवर को भी मैंने सीएमपी के आसपास बताया था और इसमें भी करेक्शन आता है तो तेईस सौ के आसपास या तेईस सौ से नीचे जाता है तो वहाँ पकड़ सकते हैं इसको। और नेक्स्ट की बात करें तो अमर राजा को भी मैंने बताया था, जिस दिन भाई ये आठ दस परसेंट गिरा था बुरी तरीके से, तो मैंने बताया था कि सीएमपी पर खरीद सकते हो और इसमें भी भाई नीचे जाएगा तो आप खरीदारी कर सकते हैं सात सौ बीस रुपये के आसपास, सात सौ दस से सात सौ बीस के आसपास खरीदारी कर सकते हैं। नीचे गिरेगा तो और मज़ा आएगा हमें। और एफएल को पाँच हज़ार के आसपास लपक सकते हैं अगर नीचे गिरेगा कल तो नज़रें बनाए रखना, वॉच लिस्ट में लगा लेना। आईजीएल को पाँच सौ रुपये के आसपास, चार सौ नब्बे से पाँच सौ के आसपास।
और नौकरी को भाई चवालीस सौ पे कई बार ख़रीदा, फिर चार हज़ार पर भी ख़रीदा, तैंतालीस सौ पे भी ख़रीदा, तो इसमें भी करेक्शन अगर आता है, थोड़ा बहुत गिरता है तो दो जी डी टी लगा लेना, एक चार हज़ार का, एक भाई तैंतालीस सौ के आसपास, तो किसी पे भी मिलेगा तो भाई पकड़ सकते हो, इसको लपक सकते हो। और जो स्टॉक है भाई T C S T C S भी आएगा अगर भाई तीन हज़ार पचास से तीन हज़ार साठ की रेंज में तो लपक सकते हो, साठ सत्तर में भी कोई दिक्कत नहीं है। H D F C life तो पका पकाया है, इसमें थोड़ा बहुत भी आता है छः सौ साठ, छः सौ साठ के आसपास, पचास के आसपास तो लपक सकते हो। वैसे सी एम पी में भी लपका जा सकता है, पर अगर थोड़ी कल गिरावट हो जाएगी तो और मज़ा आ जाएगा। ब्रिटानिया चौंतीस सौ तेईस चल रहा है, ये भी चौंतीस सौ के नीचे जाएगा तो इसको पकड़ सकते हैं। तो ये कुछ पके पकाए स्टॉक थे। बाकी अगर आपको भी कोई स्टॉक ऐसा दिखता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पिन कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैं उसको देख के बता दूंगा आपको कि उसमें वैल्यू है या नहीं है। और बाकी भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद दोस्तों।